अस्सलाम वालेकुम। ilm ki shamma में आज की ये वीडियो Pink Salt के इस lamp के बारे में है। ये lamp इस वक्त आपको नज़र आ रहा है और इसको आप देखें, ये मैं इसे ऑफ और ऑन करके आपको दिखाऊंगी। ये देखें, ऑन हुआ, ये ऑफ, ये ऑन। ये प्योर Pink Salt है जिसका ये lamp बना हुआ है और इसकी क्या क्वालिटीज़ हैं आज की इस वीडियो में ये शामिल है। और ये lamp हमें क्यों बाय करना चाहिए, क्यों इस lamp को ख़रीद कर अपने घर के अंदर इसे सजाना भी चाहिए और क्यों इसको अपने बेडरूम में ख़ास तौर पे रखना चाहिए। वीडियो कंप्लीट ज़रूर देखिएगा, इसमें बहुत सारे बेनिफिट्स आपके लिए लेकर हाजिर हुई हूँ ilm ki shamma में। रहिए हमारे साथ, बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा ताकि आप मुकम्मल मालूमात हासिल कर सकें। हमारी वीडियो में वैसे ही मालूमात का ख़जाना आपको मिलता रहता है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए ताकि आपको अनवा अक़साम की बहुत सारी ऐसी नॉलेज जिससे आप रह चुके हों और जो आपको ना पता हो, आपको वो तमाम मालूमात हासिल हो जाए और आप अपनी ज़िंदगी में पॉजिटिविटी और पॉजिटिव बदलाव ला सकें। क्योंकि हमारी आजकल की लाइफ डिजिटल चीज़ों पर मबनी है जिसमें बहुत सारी गैजेट्स होती हैं, जिसके अंदर हमारे पास मोबाइल ख़ास तौर पे बहुत बहुत ज़्यादा मिकदार में हर घर में छः से सात मोबाइल होते हैं। गरीब से गरीब घर में देखा जाए ना तो दो से तीन मोबाइल होते ही हैं, जितने अफराद इतने मोबाइल। तो ये जो मोबाइल और ऐसी चीज़ें होती हैं, लैपटॉप हो गया, कंप्यूटर, टेलीविज़न और ऐसी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें जिनसे एक ऐसी रेज़ निकलती है कि जो हमारे बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह, ख़ास तौर पे हमारे ब्रेन के लिए ये चीज़ें बहुत, ये रेजेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा नुकसान का सबब बनती हैं। आपने नोट किया होगा कि हम लोग थोड़ी देर तक मोबाइल यूज़ करते हैं तो आपके हाथ में अगर मोबाइल है तो हाथ सुन हो जाते हैं, उंगलियां आपकी सुन होने लगती हैं, आप यूं यूं करके इसको झटका देते हैं तब कहीं जाके आपको सुकून मिलता है। और मुसलसल इस्तेमाल से आपकी आंखें अजीब से होने लगती हैं, आपको धुंधलापन महसूस होने लगता है, इवन कि आपको नींद आने लगती है। तो ये आपके माइंड को इतना नुकसान पहुंचा रही होती हैं ये चीज़ें। तो इन चीज़ों से जो निकलने वाली शुआएँ हैं या जो रेजेस हैं उनको ख़त्म करता है ये Pink Salt का lamp. आपको पता है Pakistan में Pink Salt की कानें, माइंस मौजूद हैं और इन माइंस को जो है वो खेवड़ा में आ, खेवड़ा में देखा जा सकता है। आप खुद भी जा सकते हैं, वहाँ पर विज़िट कर सकते हैं। वहाँ पर जो माइंस हैं उसमें दमे के मरीज़, सांस के मरीज़ और बहुत सारे ऐसे मरीज़ों का इलाज भी किया जाता है। आपको साइड पे मैं दिखा रही हूँ इसकी आ, कुछ पिक्चर्स कि किस तरह से उन माइंड्स को विज़िटर्स के लिए भी रखा गया है कि विज़िटर्स भी आते हैं और वहाँ पर विज़िट करते हैं और अपनी नॉलेज में इजाफ़ा करते हैं। कुछ लोग अपनी सेहत के हिसाब से जा रहे होते हैं कि अपनी सेहत को बेहतर बनाते हैं, खुसूसन दमे और सांस के मरीज़, तो वहाँ पे उनका खुसूसी इलाज किया जाता है। इससे ये जो पिंक lamp है, अब हम लोग हर कोई तो नहीं जा सकता, तो इतना आसान भी नहीं है और अक्सर लोग दूसरे मुल्कों में हैं जो कि बिल्कुल भी नहीं आ सकते, दूसरे शहरों वाले भी बड़ी मुश्किल से पहुंच सकते हैं। तो इसके लिए ये जो पिंक lamp है ये आपको हर जगह अवेलेबल हो सकता है। अगर आप चाहें तो मंगवा सकते हैं, या कराची से अगर कोई जाए तो वो, Pakistan से अगर कोई जाए, सॉरी Pakistan के किसी भी इलाके से अगर कोई जाए तो वो आपको दूसरे मुल्कों में भी इसको डिलीवर कर सकता है। इसके जलाने से बहुत सारी कलर्स की देखें, ये इसमें देखें अलग-अलग शेड हैं, तो आप ये ना समझें कि ये अलग-अलग जो शेड हैं, ये देखिए ये हिल रहा है ना तार, ये जो अलग-अलग शेड हैं, तो कुछ लोगों ने इतनी गलत बयानी से यूट्यूब पे वीडियोस बनाई हैं कि बंदा घन चक्कर बन जाए। अब कुछ लोग कहते हैं सात रंग की शुआएँ निकलती, नहीं निकलती सात रंग की शुआएँ। देखें जिस रंग का ये सॉल्ट होगा ना, पिंक अगर है तो पिंक शुआएँ निकलेंगी। देखें अब देखें इस तरफ से ये सॉल्ट जो ना, ये कुदरती चीज़ है, देखें यहाँ से इस, इस सॉल्ट के, इस पत्थर का कलर जो थोड़ा लाइट है, इस तरफ लाइट है, जब लाइट है तो ये थोड़ी लाइट शुआ निकलेगी, ठीक है। और जो इस तरफ है ना, इस तरफ से, इस तरफ से थोड़ा डार्कर शेड में है, ये कुदरती चीज़ है, पत्थर है, ये डार्कर शेड में, तो यहाँ पे थोड़ा डार्क कलर आ रहा है। इसी तरीके से जिस तरीके का ये होगा, ये देखें जिस तरीके का ये होगा ना, देखें यहाँ से थोड़ा और लाइट है, थोड़ा डार्क से दरमियान है तो इधर अलग शेड, यानी कि आपको ये जो शेड हैं ये इस तरह से मिलेंगे कि जिस तरफ जिस तरह का पत्थर का कलर होगा ना वो शेड आपको निकलेगा। ये सात रंग नहीं निकलेंगे कि ब्लू निकल रहा है, जामनी निकल रहा है, ग्रीन निकल रहा है। ये पता है क्या होता है कि ये आर्टिफिशियल अंदर बल्ब लगाया हुआ होता है, उस बल्ब का कलर होता है जो कि आजकल चाइना की मिल रही है ना, क्या कहते हैं एलईडीज़, तो एलईडी लाइट्स जो मिल रही हैं तो वो कलर बदलती हैं। तो ये बेसिक पत्थर का कलर नहीं होता ना, तो इस सॉल्ट में ऐसे कलर्स होते हैं। ये सिर्फ pink, light pink, dark pink और येलो और बिल्कुल जैसे वाइट कलर तक का होता है, यानी कि ऐसा पत्थर जो कि दो से तीन कलर में आपको बग़ैर बल्ब के जले भी आपको नज़र आ रहा होगा, बग़ैर बल्ब के जले भी आपको देखें इसमें दो से तीन कलर हैं। ये देखें मैंने बंद कर दिया, यहाँ पर ये कलर है, यहाँ पे थोड़ा दूसरा कलर है, तो ये इसमें दो नंबर भी चीज़ें आती हैं। ये देखें मैं आपको करीब से भी दिखाऊंगी इस वीडियो में। तो इसमें दो नंबर चीज़ें भी आती हैं। लोग क्या करते हैं, जिस मुल्क में ये नहीं बनता वहाँ पर बेचने वाले क्या करते हैं कि इस पत्थर जैसा कोई और चीज़ ऐसी ऐसी मिलती जुलती चीज़ इस पर ऐसे कलर वलर स्प्रे वगैरह अंदर से या कुछ ऐसा कर दिया आर्टिफिशियल तरीके से और बेच दिया Pink Salt के लिए। वो Pink Salt नहीं होता, ठीक है। तो इसकी जो गर्मी होती है ना, इसकी जो हीट निकलती है हल्की हल्की सी, कोई ज़्यादा नहीं होती, तो ये जब जलता है तो इसकी हीट निकलती है, तो इसके अंदर वो पॉजिटिविटी होती है। ये मेरी घड़ी के जो है वो हम अलार्म बज रहा है घड़ी का, पिंडोलम हमारे यहाँ पुराने ज़माने की घड़ी है, मैं ज़रूर दिखाऊंगी इस वीडियो में आपको। तो इस इसकी पॉजिटिविटी ऐसी निकलती है हमारे बॉडी के आसपास मौजूद जितनी भी नेगेटिविटी है उसको सबको एब्जॉर्ब कर लेती है, चाहे वो किसी गैजेट से यानी मोबाइल से या कंप्यूटर से या टीवी से या इवन किसी भी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ से जो निकलने वाली रेजेज़ होती हैं उसको ये अपने अंदर सोख लेता है, जज्ब कर लेता है और हमारे माहौल को कुदरती तौर पर साफ़ कर देता है। ये ऐसी चीज़ें हैं, रेजेज़ हैं जो कि हमें नज़र नहीं आती। आप इससे अंदाज़ा लगाइए, एक ब्लूटूथ की डिवाइस उसके अंदर कितनी तेज़ रेजेज़ निकलती हैं कि हर मोबाइल उसको कैच कर लेता है। जब हर मोबाइल उसको कैच कर लेता है तो हमारी बॉडी पे इफेक्ट नहीं होता होगा, ये हो ही नहीं सकता। तो ये ब्लूटूथ डिवाइस जो है ना वो भी एक बैड रेजेस रिलीज़ करती है, निकालती है बाहर, और माहौल में पूरे ब्लूटूथ के जो है वो रेजेस घूम रही होती हैं। तो ये जब आप रात को अपने बेडरूम में जला के सोएंगे तो आप अपने बेडरूम की सारी रेजेस से जो है वो छुटकारा ले लेंगे और ये सब सोख लेगा। और मेरी अगर आप आइडिया को माने या मेरी तजवीज़ को माने तो अपने इर्द गिर्द जो मोबाइल हैं उसके कम से कम ब्लूटूथ डिवाइस को बंद करके सोएं। और ख़ास तौर पे ये जो इंटरनेट की जो वायर्स हैं, ये जितनी भी ये सिग्नल्स हैं वो आपको कम से कम तंग करें और आप अपने पास, अपने सराहने या आस-पास मोबाइल को हरगिज़ ना रखें क्योंकि ये बहुत ज़्यादा नुकसानदेह है। और ये जो झूठी झूठी जो ये रिकॉर्डिंग्स आती हैं ना कि ये मोबाइल फटने वाला है या मोबाइल में धमाका होने वाला है, तो ये सब फेक है। लेकिन एक बात याद रखिएगा, हर मोबाइल से रेज़ निकलती हैं। इस वक्त जो मैं जिस मोबाइल से मैं वीडियो बना रही हूँ उससे भी रेजेज़ निकल रही होंगी। मैं ये कह रही हूँ कि हर चीज़ से रेजेज़ निकलती हैं जो कि इलेक्ट्रॉनिक या डिवाइसेस वगैरह हैं जो कि तार के बगैर चलती हैं उनसे बहुत ज़्यादा निकलती है, तार वाली जो टीवी वगैरह है उनसे कम निकलती हैं, लेकिन निकलती हैं। उन रेजेस से बचने के लिए आपको ये lamp अपने घर में ज़रूर रखना चाहिए। और इसकी बहुत सारी कलर्स और बहुत सारे शेप्स में ये आपको अवेलेबल होगा। कराची में तो बहुत ज़्यादा मिकदार में मिल रहा है। इसके अलावा खेवड़ा की माइंस जहाँ है उसके आसपास के जितने भी सिटीज़ हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा इसकी क्वालिटीज़ और बहुत ज़्यादा इसकी शेप्स वगैरह में ये आपको अवेलेबल होगा। इवन पूरे Pakistan में आपको ये मिल जाएगा और बाहर के मुल्कों में Pakistan से ही जा रहा है। अब कोई थप्पा लगा के अपने सिटी का, अपने शहर का, अपने मुल्क का बेच बेच रहा है इसको, तो वो गलत कर रहा है। बहरहाल ये है मेड इन Pakistan और ओनली मेड इन Pakistan. इसके अलावा सारे थप्पे गलत हैं, झूठे, या तो फिर आपको फेक चीज़ देंगे यानी कि वो चीज़ ओरिजिनल होगी ही नहीं, या तो फिर वो अपना ठप्पा लगा के यहाँ से इंपोर्ट करके अपना ठप्पा लगा के बहुत ज़्यादा कीमत में आपको बेच देंगे। इसलिए याद रखिएगा, अगर Pink Salt लें तो सिर्फ मेड इन Pakistan होना चाहिए, अदरवाइज़ आपको वो या तो दो नंबर मिलेगा या तो फिर आपको जाली मिलेगा, और इसके अलावा ये बहुत महंगा मिलेगा दूसरे मुल्क का अगर आप लेंगे तो। तो ये कोई किसी और मुल्क में होता ही नहीं है। ठीक है, दूसरी बात यह है कि ये आपके अंदर की जो बॉडी की जो नेगेटिविटी है उसको भी सोख लेता है और बहुत सारी बीमारियां, इवन के ब्लड प्रेशर, डिप्रेशन और आपको सांस की तकलीफ़ अगर है, जो कि माहौल में अक्सर ऐसे डस्ट के पार्टिकल्स वगैरह होते हैं जो कि आपके माहौल को गंदा करते हैं, तो इसको जलाकर सोने से आपको सुकून से नींद आएगी और आप बहुत सारे डिप्रेशन से भी छुटकारा हासिल कर लेंगे। इसके सिर्फ चंद मंथ का इस्तेमाल, यानी कि सिर्फ चंद माह का इसका इस्तेमाल आपको बहुत सारी बीमारियों में कमी का सबब बन सकता है। बिल्कुल तो ख़त्म नहीं होंगी, ज़ाहिर सी बात है, कोई ना कोई आपको जड़ी बूटी या दवाई इस्तेमाल करनी होगी, लेकिन बहुत सारी चीज़ों में आपको इसका इस्तेमाल कमी का सबब बन सकता है बीमारियों में। मेरी वीडियोस को ज़रूर देखा कीजिए और मैं खाने में भी ये Pink Salt इस्तेमाल करती हूँ। पिंक और Pink Salt को खाने में यूज़ करना आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाएगा। ये मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि Pink Salt का इस्तेमाल आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाएगा। इवन कि अगर आपको ब्लड प्रेशर का मर्ज़ है तो आपको नमक खाने का मना किया गया है, तो आप बहुत थोड़ी मिकदार में ही सही लेकिन Pink Salt का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपका तरीक़ेकार ये है कि Pink Salt जो है वो rock salt है, यानी कि पहाड़ी नमक है, जिसको लाहौरी नमक का भी कहा जाता है, इसकी माइंस है। तो इसका कलर देखें, ये पिंक होता है बिल्कुल। अब क्या करें, आपको खाना खाने में पकाने में इस्तेमाल करना है तो इसको डायरेक्ट अगर आप डालेंगे ना तो इसमें हल्की सी रेत सी हल्की सी आपको महसूस होगी, हल्की सी खिचखिच आएगी, तो इस वजह से लोग इसे इस्तेमाल नहीं करते। लेकिन इसका बहुत ही बेहतरीन तरीका मैं आपको बताऊं, एक कप चाय का कप पानी का लेना है और इसमें ये एक चम्मच या दो चम्मच या जितना भी आपको डालना है, आप इसे डालकर अच्छी तरह से इसको हिला लें। जब इसको अच्छी तरह से आप हिला लेंगे तो ये जो Pink Salt है उसका खारापन या उसकी जो क्वालिटी है, जितना आपको नमकीन चाहिए वो इस पानी में आ जाएगा। अब इस पानी को दो मिनट से एक मिनट आप इसको रहने दें। जब आप इसको रहने देंगे तो क्या होगा, फिर आप इसकी जो रेती है या जो इसकी जो किचकिच है वो नीचे रह जाएगी। आप ऊपर से इसको हल्का सा निथार लें। जिस खाने में जिस चीज़ में डालना है, हत्ता कि मैं आटा गूंदने में भी इसी तरह से डालती हूँ कि पानी का जो भिगोना होता है, बर्तन होता है या कलसा होता है, उसके अंदर वो उसको पूरा भर के इसमें दो चम्मच ये नमक डाल के हिला लेती हूँ। फिर जब वो आटा गूंदने में डालते हैं तो ऊपर से ही पानी आता है, रेत या जो कुछ भी हल्की सी जो चीज़ होती है खिच खिच वो नीचे रह जाती है। आप उसे ज़ाया कर दें जो आखिरी में बच जाए, ऊपर से उसका पानी डाल दें। आप बताइए कितना बेहतरीन हो गया। ये सब किचकिच से भी आपकी जान छूट गई और आपको एक बेहतरीन नमक मिल गया जो कि आपकी बॉडी के लिए बहुत सारे मिनरल्स के साथ मौजूद हैं। और इसका जो पिंक कलर है ये बहुत बेनिफिट रखता है और इस नमक के अंदर बहुत सारे मिनरल्स हैं। आप ज़रूर मेरी डिस्क्रिप्शन देखिएगा, उसके अंदर मैं वो बातें जो कि आपको वीडियो में नहीं बता सकती डिस्क्रिप्शन में डाल देती हूँ। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे दुआ में याद रखिएगा और नेक्स्ट और मेरी एक वीडियो कोलेस्ट्रॉल की टैबलेट्स के बारे में बनी हुई है, लिहाजा ये वीडियो, ये जो टैबलेट है ये मैंने अपने हस्बैंड के लिए बनाई है, तो ये इसकी वीडियो बनी हुई है, आई बटन में भी आपको मिल जाएगी और एंड स्क्रीन पे मिल जाएगी। आपके पास ऐसी टैबलेट के खाली खोल हों तो इसमें आप इसको भर कर सुखा दें और ये बेहतरीन टैबलेट आपको नेचुरली तरीके से बनी हुई नेचुरल प्रोडक्ट आपको मिल जाएगी और आप कोलेस्ट्रॉल से अपनी जान छुड़ा सकते हैं। एंड स्क्रीन पे ये वीडियो मौजूद है, ज़रूर देखिएगा। मुझे दुआ में याद रखिएगा और अपना बहुत ख्याल रखिएगा। और अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह निगहबान।